Hello again welcome back to nursing aspirant. आज की जो हमारी टॉपिक है वो इंसर्शन ऑफ NG tube है। अगर ये एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें एग्जामिनर क्या कर देता है, आर्टिकल को अरेंज करने के लिए बोल देता है, या तो आप इसमें बोल देगा कि आप ट्यूब को लीजिए, आइडेंटिफाई कीजिए, ठीक है, आर्टिकल को, उस ट्यूब को एक आर्टिकल, आर्टिकल को आइडेंटिफाई करिए और डमी पर परफॉर्म करके दिखाइए कि कैसे उसको इंसर्ट करते हैं या तो फीड करते हैं। डन। तो उसी को आज हमने पिकअप किया उस टॉपिक को। इसमें देखिए feeding भी आता है और उसमें इंसर्शन, तो आज हम पहले इंसर्शन पढ़ लेंगे फिर feeding पढ़ लेंगे। So firstly start with the definition. Definition, insertion of a small bore tube to the stomach through nasopharynx. इसने क्या बोला कि एक स्मॉल बोर ट्यूब होता है, उसको जो है कि इंसर्ट करना है स्टमक में through the nasopharynx, means nose और फेरिंग्स के थ्रू इंसर्ट करना। ऐसा होता है ना कि स्टमक तक तो ले जाता है बट एक पॉइंट होता है, ठीक है, जिफॉइड प्रोसेस। अभी आप इसमें आगे प्रोसीजर के जब स्टेप में जाओगे तो उसमें ये आएगा कि जिफॉइड प्रोसेस तक आप इंसर्ट करो। बट अगर डिफिनीशन पूछता है तो आप डायरेक्ट बोलोगे insertion of small bore tube to the stomach through the nasopharynx. Okay, अभी हम आपको बता देते ऐसे ये स्टर्नम होता है, इस पॉइंट को कहते हैं xiphoid process. Next purpose, first है डीकम्प्रेशन ऑफ स्टमक। मतलब क्या कह रहा है कि to remove the fluid and gas. Decompression मतलब कि रिमूव करना किसी भी चीज़ को, फ्लूइड और गैस को। ओके, सेकेंड है to prevent और relieve the nausea and vomiting after surgery और traumatic event by decompressing the stomach. After surgery जो नोजिया फील होती है या फिर वॉमिटिंग होता है और ट्रॉमेटिक इवेंट भी कुछ ना कुछ अकर हो जाते हैं, उस टाइम जो है क्या करते हैं, NG tube का इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं उससे प्रिवेंट करने के लिए। Third, to determine the amount of pressure and activity of GI tract. मतलब क्या है ना कि यहाँ पे जो मतलब जीआई ट्रैक में क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं, क्या प्रेशर कितने हैं, क्या वो सही अमाउंट में है या नहीं है, मतलब कि स्टडीज़ के लिए, डायग्नोस्टिक पर्पज़ के लिए भी जो है कि अभी आप प्रोसीजर में हमने बोला ना, अभी आप प्रोसीजर में जाओगे जब यहाँ पे होता है कि हमने इंसर्ट किया NG tube को, वो सही से फिट हुआ कि नहीं, तो वहाँ पे बाइल को हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं तो उसको लेबोरेटरी भेजते हैं, वो होता है diagnostic studies. Okay, fourth point, to give gastric lavage. Gastric lavage मैंने भी बताया ना कि एक गैस्ट्रिक लवाज होता है, गैस्ट्रिक गवाज होता है। आप याद रखना, L for lavage means leave, मतलब चीज़ों को लीव कर रहा है, स्टमक मतलब बाहर आ रहा है, और जी फॉर गवाज, जी फॉर गिव मतलब कि देना, NG tube feeding.
Lavage, to irritate the stomach in case of active bleeding और पॉइजनिंग, मतलब जो पर्सन या पेशेंट पॉइजनिंग ले लेता है, पॉइजन ले लेता है, तो उसको जो तुरंत ऑन द स्पॉट अगर वॉमिटिंग करवा दिया जाए, वॉमिट कर दे वो, तो उससे कहीं ना कितने हद से ज़्यादा जो है कि बॉडी में पॉइजनिंग लेवल कम हो जाता है। या फिर जो ब्लीडिंग हो रही है, इंटरनल ब्लीडिंग, उसको जो है। Next, to obtain specimen gastric content for laboratory study. मैंने बताया ना बाइल सिक्रीट होता है तो लेबोरेटरी स्टडी के लिए वो सेंड किया जाता है। नेक्स्ट, टू एडमिनिस्टर medication, जो पर्सन अनकॉन्शियस हैं या फिर कोई, अ, सर्जरी हुई है जिससे वो चीज़ों को नहीं ले सकते थ्रू माउथ, तो उनको दिया जाता है NG tube और उसके थ्रू medication जाता है liquid. सेवन्थ क्या, टू गिव gastric gavage, मैंने बताया gavage means give, feed directly into the stomach, that is the gastric gavage. Next what come, contraindication. Contraindication means किसको किसको नहीं देना है NG tube, किसको किसको इंसर्ट नहीं करना है। फर्स्ट एब्सोल्यूट कंट्राइंडिकेशन, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा जिसमें, अ, चांसेस है, मतलब इनको तो रिस्ट्रिक्टेड ही है, एकदम नहीं देना, मतलब नहीं नहीं, that is a severe mid face trauma, मतलब कि मिड फेस में जो है कि ट्रॉमा हुआ है, बहुत ही भयंकर अच्छा खासा वाला एक्सीडेंट हो गया है। सेकंड, रिसेंट नोजल सर्जरी, अगर कोई नोजल सर्जरी हुई है तो नहीं देंगे, क्योंकि NG tube feeding कहाँ से होती है, नाजोफेरिंग से होती है, तो नोज में तो इंसर्ट होता है, तो नत्ते। सेकंड, रिलेटिव कंट्राइंडिकेशन, मतलब उससे रिलेटेड कुछ हो सकते हैं। कंजुगेशन एबनॉर्मलिटीज हो जाती हैं, इसोफेजियल वेरीज हो जाती हैं। Third, recent banding of oesophageal varices, ठीक है, बैंडेजिंग हुई है तो उसको नहीं देते हैं। नेक्स्ट है, पेशेंट को कौन सा पोजीशन प्रोवाइड करेंगे अगर हमें ट्यूब को इंसर्ट करना है तो। इसके पहले हमने पोजीशन पढ़ाया आपको, उसमें हमने आपको फाउलर पोजीशन पढ़ाया ना, एक होता है सेमी फाउलर पोजीशन, एक होता है हाई फाउलर पोजीशन। मैंने एंगल आपको बताया था अच्छा खासा, ऐसे यहाँ पे मैंने बताया था पंद्रह, फिर पैंतालीस, फिर नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री का हमने एंगल दिया था। तो हाई फाउलर पोजीशन, तो उसमें हाई फाउलर पोजीशन क्या है, position of patient in which head end of the bed is raise sixty to ninety degree, मतलब इसमें जो है कि पेशेंट का बेड नाइन्टी डिग्री या तो फिर सिक्सटी डिग्री तक रेज रहता है। और सेमी फाउलर पोजीशन क्या, position of patient in which head end of bed is raise thirty to forty five, thirty to forty five means ये थर्टी हो गया, ये फोर्टी फाइव तक, यहाँ तक जो है कि बेड का जो है सा-, वो रहता है, बेड रेज रहते हैं। अभी फिगर दिखाते हैं हम।
आर्टिकल्स क्या क्या है? और tray containing first kidney tray two होने चाहिए, Mackintosh and towel, cotton dipped applicator, saline होना चाहिए, लेविन्स ट्यूब और राइल्स ट्यूब। हमने बताया ना लेविन्स ट्यूब, उसको NG tube को लेविन्स ट्यूब भी कहते हैं या तो राइल्स ट्यूब भी कहते हैं। अब वो साइज में 18 टू 12 फ्रेंच होता है for the adult. Water soluble lubricant such as the glycerine और liquid paraffin, adhesive plaster and scissor, gauze piece, clean syringe size 10 to 20 M L. हम बता देंगे यूज सिरिंज का क्या है। मेजरिंग कप और mark drinking, drinking cup, bowl with water, clamp for occluding the nasogastric tube, suction apparatus optional है, इसको लेना है, मतलब रखे रहना पास में, कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं जैसे पॉइजनिंग वाला होता है तो उसमें उन the case वहाँ पे यूज़ करना है। पेन लाइट और flash light, tongue blade, tongue blade या तो tongue depressor, glass of water. Okay, now I will show you some figures, maybe कितने बच्चों ने नहीं देखा हो उसकी वजह से। This is what, this is kidney tray, this is what Macintosh, जो कि बेड के बीच में बिछाया जाता है, जैसे कि कोई भी डिस्चार्ज हो रहा है तो उससे जो है कि बेड लिनन मैट्रेसेस ये सब जो है ख़राब ना हो। Next, this is normal saline, okay, sodium chloride 0.9% weight per volume. This is your Ryle's tube और NG tube as you can say, ठीक है। This is the scissor which is a bandage scissor, इससे कट करते हैं। और ये आपका एडहेसिव टेप है जो कि ट्यूब को सेट करने के लिए nose पे, नोजल बोन पर यूज़ करते हैं। Next, this is the suctioning apparatus जो कि ऑप्शनल है, आप रखे रहिए। और ये है टंग डिप्रेशर, तो हमने आपको दिखा दिया। अभी हमारा क्या होगा, स्टार्ट प्रोसीजर। प्रोसीजर हमने क्या पढ़ना है, प्रोसीजर पढ़ना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, आइडेंटिफाई द पेशेंट. रेशनली क्या है, help in determining the appropriate size of the nasogastric tube for the patient. Identify the patient का मतलब इसमें पहले तो पेशेंट का आप आइडेंटिफिकेशन डेटा चेक करोगे, मतलब कि इसमें फिजिशियन का ऑर्डर देख लोगे आप। नेक्स्ट, उसके बाद जो है कि एज देखना है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू एज जो है कि NG tube feeding, जो NG tube आप फीड कर रहे हो उसको दोगे feeding के लिए, इंसर्ट करोगे, उसके साइज डिफरेंट होते हैं। अभी जो एट टू ट्वेल्व फ्रेंच हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो एडल्ट के लिए है, और जो चाइल्ड के लिए होता है वो टेन फ्रेंच के लिए हो जाता है, एट के लिए भी हो जाता है, और जो नियोनेंट हो गए, इन्फेंट हो गए, उनके लिए जो है सिक्स का होता है, वन, वन नहीं होता, सिक्स फ्रेंच का। ओके, सेकेंड पॉइंट क्या है, Check the physician order for any precaution such as for positioning और मूवमेंट। हाँ, ये चीज़ बहुत मायने रखती है कि आपको फिजिशियन ऑर्डर चेक करना है, क्या कोई प्रिकॉशन लेने हैं उसके पोजिशनिंग में या कोई मूवमेंट में। Okay, third, ascertain the level of consciousness and ability to follow the instruction. Rationally avoid the risk of aspiration of fluid. क्या है थर्ड पॉइंट आपका कि आप देखिए पेशेंट कितना कॉन्शियस है, वो खुद से कितनी चीज़ें परफॉर्म कर सकता है, कितनी नहीं। और इसमें ये है कि मेन फंक्शन की एस्पिरेशन जो है ना उसके चांसेस कम हो जाते हैं अगर पेशेंट कॉन्शियस है, क्योंकि NG tube इंसर्ट करने में बहुत सारे प्रॉब्लम्स अराइज हो जाती हैं कुछ पेशेंट में। Fourth, ascertain the ability of patient to maintain the desired position during insertion, facilitate insertion of the tube. कह रहा है कि आप पहले तो ये भी देख लें कि पेशेंट की कितनी एबिलिटी है उस पोजीशन को मेंटेन करने में। क्या पता कि कोई जो है कि बैक ऑपरेशन हुआ है या सर्जरी हुई है तो प्रॉब्लम हो सकती है, वो हाई फाउलर या सेमी फाउलर पोजीशन नहीं ले सकता उतना, तो उस क्या करता है कि अगर पोजीशन सही होता है तो वो फैसिलिट मतलब ईजिली जो है कि इंसर्ट हो जाता है NG tube. फिफ्थ क्या है, review the patient medical history for any nasal lesion, bleeding polyps और deviate nasal septum may require change in the route of nutritional support, example orogastric insertion. क्या कह रहा है कि आप पेशेंट को जो है हिस्ट्री उसकी देखिए, क्या कोई नोजल लीजन मतलब क्या नोज में कोई चोट तो नहीं लगी है, या नोज वो ब्लीड तो नहीं कर रहा है, या फिर नोजल सेप्टम में कोई और अदर प्रॉब्लम तो ना है, उसको चेक करना। May require change in the route of nutrition support, example orogastric insertion. क्या कह रहा है कि अगर नोजल में प्रॉब्लम होगी तो हम ओरली मतलब ओरल जो है कि ट्यूब इंसर्ट करेंगे, ओरोगैस्ट्रिक इंसर्शन देंगे। ओके, नेक्स्ट हम ड्यूरिंग प्रोसीजर, अब क्या हमें प्रोसीजर के दौरान करने हैं। ओके, फर्स्ट वॉश हैंड, आप हाँ हैंड को वॉश करोगे, क्यों? इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए, क्रॉस इन्फेक्शन, आप कहीं और से आए हो, इन्फेक्टेड एरिया से आए हो, क्या क्या ऑब्जेक्ट आपने टच किए वो स्ट्राइल थे कि नहीं थे, क्योंकि आप ट्यूब जो टच करोगे वो स्ट्राइल रहेंगे, तो इस वजह से आपको हैंड वॉश करने। Explain procedure to the patient, reduce anxiety and help patient to assist in insertion of the tube. कह रहा है कि आप प्रोसीजर को एक्सप्लेन करिए, इससे एंजाइटी लेवल जो है पेशेंट का कम हो जाएगा। एट्थ पॉइंट क्या है, place the patient in high Fowler position, comatose patient in semi Fowler position. कह रहा है कि हाई फाउलर पोजीशन में प्लेस करना जो 45 टू 90 डिग्री होता है या 60 टू 90, और जो कोमेटोज पेशेंट होते हैं उन्हें सेमी फाउलर पोजीशन में करना है। Facilitate the insertion of tube and reduce the risk of aspiration, क्योंकि ये पोजीशन ही इसलिए दिया है कि ईजिली तो ट्यूब इंसर्ट हो जाए फर्स्ट थिंग, और सेकंड थिंग कि जो एस्पायरेशन का चांसेस है वो रिड्यूस हो जाए। Ninth, place mackintosh and towel across the chest, prevent the soiling of the patient dress. यहाँ पे यहाँ पे मैकिनटोश पहले करना है, फिर उसके पे से टॉवेल प्लेस करना है। क्यों? ये प्रिवेंट करेगा पेशेंट के ड्रेस को ख़राब होने से, गीले होने से। ओके, टेंथ में फर्स्ट पॉइंट अब आता है, measure the length of the tube that is tip of the nose, tip of the ear lobe and to the tip of the xiphoid process and mark with the tape. ये चीज़ मैंने आपको ऊपर बताई थी, जिफॉइड प्रोसेस। रेशनल क्या है? The measured length appropriate the distance from the nose to the stomach. For duodenal or jejunal placement an additional 20 to 30 centimeter is required. ऐसा होता है कि जो आप ट्यूब ले रहे हो ना वो ट्वेंटी टू थर्टी मीटर तक कम से कम होना चाहिए इंसर्ट करने के लिए। ये पॉइंट याद रखना है, twenty to thirty centimetre. In adult में जो है थर्टी जाता है अकॉर्डिंग टू हाइट अगर देखा जाए तो, और थोड़े उनसे कम एज वाले में ट्वेंटी। अब इसका मतलब क्या है, कैसे आप ट्यूब को मेज़र करोगे? पहले आपको ईयर, देखिए सॉरी ईयर नहीं, नोज़, नोज़ के टिप, नोज़ के टिप से आपके ईयर के लोब तक करना है, लोब ईयर के लोब से फिर आपको जो उसके जिफॉइड प्रोसेस तक, ठीक है, जिफॉइड प्रोसेस तक मेज़र करना है। आप इजीली आइडेंटिफाई कर लोगे कि पेशेंट का जिफॉइड प्रोसेस कहाँ है। हमने नोज़ के टिप से ईयर लोब ले गए, ईयर लोब से हम लोग जिफॉइड प्रोसेस तक लेकर आए। अब वहाँ पे उसको टेप से मार्क कर लेना है या उसको बेंड कर लेना है, फोल्ड कर लेना है वहीं से, जिससे आप इंसर्ट कर सको और easily. Next, for orogastric intubation the tube is measured from the lip of the tip of xiphoid process of sternum. अब कह रहा है कि अगर आपको जो है कि जैसे कि कोई जो है नोजल लीजन हुआ है या ब्लीड कर रहा है नोज, तो आप उसके थ्रू ना देके, नोज के थ्रू ना देके आप क्या लोगे, ओरोगैस्ट्रिक इंट्यूबेशन। तो उसको मेजर, उसका ट्यूब मेजर करने के लिए आप लिप से, लिप से डायरेक्ट जो जिफॉइड प्रोसेस तक, लिप से आप डायरेक्ट जिफॉइड प्रोसेस तक ऑफ स्टर्नम मेजर करोगे। ओके, अब हमारा इलेवन पॉइंट क्या है? इलेवन पॉइंट ये बोल रहा है cut the adhesive tape ten centimetre long and keep ready to fix the tube. अब हमें ट्यूब इंसर्ट करना है, तो इससे पहले ट्यूब इंसर्ट करने से पहले जो है हमें एडेसिव टेप को लेना है, उसको ऐसे बीच में से कट करना है। पहले आप एडेसिव टेप को टेन सेंटीमीटर लोगे, फिर उसको टू पार्ट में डिवाइड करोगे, फुल्ली नहीं, नीचे ले जाके आप मान लीजिए एट सेंटीमीटर तक कट किया तो टू सेंटीमीटर छोड़ देने हैं, उसको वहाँ तक नहीं कट करना है। ये हो गया आपका एडेसिव टेप, ऐसे कट किए। अब आपको यहाँ से कट करके यहाँ तक छोड़ देना है, तो अब आपका टेप का शेप ऐसे हो जाएगा।
ऐसे हो जाएगा। ओके, तो उसके बाद अभी तो हमने आपको दिखाया तो टेप टेन सेंटीमीटर को ऐसे करना है, तो कट करोगे तो टू पार्ट में डिवाइड हो जाएगा ऐसे, तो ठीक है। नेक्स्ट क्या है, अब second put on the clean gloves, क्योंकि देखिए अभी आप ट्यूब्स यूज़ कर रहे हो, अब ट्यूब यूज़ करोगे स्टेराइल ट्यूब्स, आपकी हैंड जो है डर्टी होंगे, तो इस वजह से जो है कि आपको क्लीन ग्लव्स करने। थर्टीन क्या, lubricate the tip of the tube about six to eight inches with water soluble lubricant using the gauze piece. क्या कह रहा है कि आप उसको सिक्स टू एट जो है कि लुब्रिकेट करने सेंटीमीटर उस ट्यूब को। Lubrication reduce the friction between the mucous membrane and the tube. इसको क्या कहते हैं ना कि ईजिली जो है ट्यूब तब जो है कि हाँ नोज में इंटर कर जाता है, आप इंसर्ट कर सकते हो। Okay, water soluble lubricant easily dissolve if it is accidentally enter the lungs. अगर इन द केस जो वाटर, अम, हमारा जो लुब्रिकेंट है वो लंग्स में इंटर कर लिया, एस्पिरेट कर लेता है अगर पेशेंट, तो अगर वो लंग्स में चला भी जाता है तो ईजिली ये डिजॉल्व हो जाता है, तो कोई रिस्क नहीं होता इसकी वजह से। Fourteen, insert the tube through the left nostril to the back of the throat, aiming back and down toward the ear. अब क्या कह रहा है कि insert the tube through the left nostril. क्यों लेफ्ट नॉस्ट्रिल? क्योंकि हमारा esophagus लेफ्ट साइड रहता है। Okay, to the back of the throat, aiming back and down toward the ear. अब उसको हम लोग धीरे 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 डाउन करेंगे। Natural contours facilitate the passage of the tube, और ये ईजिली जो है कि इससे क्या होता है कि ट्यूब इंसर्ट हो जाता है। Fifteen, flex the patient head towards the chest after the tube has pass the nasopharynx. क्या कह रहा है कि अब ट्यूब जो है, वेट, ये ट्यूब है, इंसर्ट कर रहे हो, अब ये पेशेंट के चेस्ट के पहले मतलब कि ये जो है नोजोफेरिंग्स पास कर चुका है, तो आप क्या करोगे, पेशेंट के हेड को फ्लेक्स करोगे, मतलब उठाओगे हल्का सा। Reduce the risk of tube entering the trachea. ये क्या होता है ना कि वहीं तो ट्रैकिया भी होता है, तो कहीं ना कहीं वो इंसर्ट हो जाए या फिर जो है कि इंटर कर जाए ट्रैकिया में, उसे प्रिवेंट करने के लिए थोड़ा सा हेड को हम लोग फ्लेक्स करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, sixteen, encourage patient to swallow by giving sip of water when possible. अब हम लोग तो दे रहे हैं, तो अब इसमें पेशेंट को इंकरेज करना है को थोड़ा सा पानी ले ले और पी ले। क्या करेगा ये, facilitate the passage of tube, swallowing close closes the epiglottis over the trachea and facilitate the passage of tube into esophagus.
अब देखिए हम लोग जब भी कुछ खाते हैं तो वो एयर पाइप में ना जाके esophagus में जाता है, क्योंकि जब हम कुछ खाते हैं तो हमारा जो एपिग्लॉटिस होता है वो ट्रैकिया को क्या कर लेता है, क्लोज कर देता है। तो वैसे ही जब आप सिप ऑफ वाटर लोगे तो ट्रैकिया समझ जाएगा कि कुछ आ रहा है, तो वो खुद को क्लोज कर देगा। तो उसके साथ जो आपका ट्यूब भी धीरे से इंटर कर जाएगा esophagus में, ना कि ट्रैकिया में। तो ये ईजिली इंटर करता है। फिर अब 17 क्या, advance tube 3 to 4 inch each time patient swallow until desired length has been passed. क्या कह रहा है, आपको 20-30 सेंटीमीटर तक इंसर्ट करना है, तो एवरी में धीरे धीरे में 3 टू 4 इंच जो है आपको इंटर करवाना है, 3 टू 4 इंच एवरी टाइम में पेशेंट सॉलो कर रहा है अनटिल जो हम लोगों ने लेंथ ली थी वहाँ तक पहुँच नहीं जाता। Reduce the discomfort and trauma. Tube में भी क्वाइल्ड और किंग्ड निक्ड सॉरी इन ओरोफेरिन और ट्रैकियल। क्या कह रहा है, वो क्वाइल्ड होता है या तो फिर उसको हम लोग ऐसे फ्लेक्स किए रहते हैं ना, मोड़ दिए होते हैं। Do not force tube when resistance is met or patient start to gag, cough, choke or become cyanosed. Stop advancing tube and pull tube back. Check for positioning of tube in back throat with tongue blade and flashlight. क्या कह रहा है कि उस टाइम आप ट्यूब को नहीं अंदर डालेंगे जब कोई भी रेजिस्टेंस, मतलब कि मान लीजिए उससे कफ होने लगा या गैग आने लगा या चोक उसको मतलब पेन होने लगा या साइनोज मतलब ब्लूइश होने लगा, तो आप ट्यूब को नहीं डालोगे, आप तुरंत ट्यूब को जो है कि पीछे खींच लोगे, बाहर निकाल लोगे और फिर उसके बाद पेशेंट के पोजीशन को चेक करोगे, ट्यूब को देखोगे, फिर से आप जो है उसके टंग से मतलब कि टंग डिप्रेशर से फ्लैश लाइट से चेक करो कहाँ क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं। ओके, अब 18 पॉइंट क्या है, if there are sign of distress such as gasping, coughing or cyanosis, pull back the tube same length and check if patient distress is relieved. If it is relieved, reinsert after few seconds. If patient develop respiratory distress, again immediately remove the tube. इसका रेशनल क्या है, the tube may be enter the trachea. क्या कह रहा है, वही चीज़ें अगर फिर से अगर हो रही है तो आपने जो है उसको निकाल दिया था तो उसको कुछ सेकंड के लिए रोक दीजिए और उसको जब उस डिस्ट्रेस से कंफर्ट हो जाता है, वो रिलीफ पा जाता है, तो फिर आप इंटर करिए। और उस टाइम अगर दोबारा आप इंटर करें तो रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस फिर से हो रहा है, फिर से प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर से आप ट्यूब को रिमूव कर दीजिए। क्या होता है कि अगर ऐसी प्रॉब्लम हो रही तो वो ट्यूब जो है ट्रैकिया में इंटर कर रहा है, इसका मतलब ये है। 19 क्या है, Perform one of the following measure to check for the placement of the tube. अब हमने तो जिफॉइड प्रोसेस तक इंटर कर दिया, अब हमें पता कैसे चला चलेगा, सॉरी चलेगा कि सही प्लेस पे इंसर्ट हुआ है या नहीं।
तो उसके लिए क्या है? A aspirate the gastric content and check pH using the litmus paper if available. क्या इसका है rationale? Aspirate content indicate the tube is in the stomach. आप क्या करोगे, आप सिरिंज लोगे जो टेन टू ट्वेंटी एम एल की थी, उसमें आप निगेटिव प्रेशर मतलब कि पीछे की तरह खींचोगे, एस्पिरेट करोगे उसको गैस्ट्रिक कंटेंट को। अगर जो है कि बाइल आ जाता है या गैस्ट्रिक सॉरी वही बाइल आ जाता है जो ग्रीन येलोइश कलर का होता है वो आ जाता है, और उसका पीएच आप चेक करो या तो फिर लैब, उसको लेबोरेटरी में सेंड कर दो स्पेसिमेन में डाल के। इससे क्या होता है कि ये पता चलता है कि ट्यूब जो है सही प्लेस पे प्लेस हो चुका है। सेकंड क्या है, place the end of the tube in bowl of water to check for continuous air bubble in water. अब आप क्या करोगे, ट्यूब के एंड को ओपन करोगे और बाउल लोगे, उसमें वाटर लोगे और उसमें ऐसे पुट करोगे। अगर बबल्स आ रहे हैं तो इसका मतलब वो कहाँ गया है, ट्रैकियम गया। क्यों? क्योंकि एयर्स ले रहे हो आप, ओ टू ले रहे हो, सी ओ टू रिलीज कर रहे हो, तो बबल्स आ रहा है, सी ओ टू रिलीज कर रहे हो, तो इसका मतलब वो ट्रैकियम है, esophagus में तो है नहीं। Ask the patient to speak, see तो इसमें patient will not able to speak if tube is in the trachea. अगर ट्रैकिया में ट्यूब है तो पेशेंट जो है स्पीक नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि हमें स्पीक करते वक्त जो है कि रिस्पायरेशन थोड़ा सा तो नेसेसरी होता ही। डी एक्सरे में भी डन। अब हो सके जब बहुत ज़्यादा हो कि नहीं कंफर्म हो पा रहा है तो एक्सरे करता है डॉक्टर। अब twenty, secure tube with tape and avoid the pressure on nares. Use a 10 centimeter pieces of tape split at one end. Place intact end of tape over bridge of nose, carefully wrap two end. हमने बताया था ना, ट्यूब टेप को ऐसे लेना है तो आपने जो कट किया था बीच में, आप देखो पहले यहाँ टेप को ऐसे चिपकाओगे, ऐसे करोगे और धीरे से इस ट्यूब के नीचे से इधर लाओगे, फिर इस ट्यूब के नीचे से इधर लाओगे और उसको जो है कि क्या कर दोगे, फिक्स कर दोगे आप, ठीक है। Securing tube with the tape आप ऐसे कर दोगे। नेक्स्ट जो है क्या है, fasten end of the tube to grommet, reduce the friction on nares when patient move. क्या कहता है कि जब आप ट्यूब को फिक्स कर देते हो तो इससे ये होगा, इससे ये चांस हो जाएंगे कि वो जो ट्यूब है उसका फ्रिक्शन जो है वो कम हो जाएगा, मतलब कि रिमूव होने के चांसेस कम हो जाएंगे या इधर उधर हिलने के चांसेस कम हो जाएंगे। अब आफ्टर प्रोसीजर आप क्या क्या लोगे, make patient comfortable in bed and provide oral hygiene every four to six hour. अब आपने NG tube उसको दिया है, इंसर्ट किया, तो आपको ओरल हाइजीन बहुत ही ज़्यादा मेंटेन करना होगा, every four to six hour आपको मेंटेन करना है। Promote comfort and integrity of oral mucous membrane, ठीक है, इसका जो है रेशनल है। Twenty three, discard waste, clean and replace the reusable article. अब आप जो वेस्ट है डिस्कार्ड कर दोगे और रीयूजेबल आर्टिकल्स को फिर यूज़ करोगे, उसको फर्स्टली जो है स्ट्राइल होने के लिए सेंड कर दोगे। अब वो स्ट्राइल हो जाएगा तो फिर वो जो है कि कबर्ड में रखवा जाएगा।
Now twenty remove the gloves and wash hand. अब आप ग्लव्स को रिमूव करोगे और वॉश हैंड करोगे, और जो है कि ग्लव्स डिस्पोजल होने चाहिए। ये क्या है कि reduce transmission of micro organism, micro organism के ट्रांसमिशन को क्या करता है, रिड्यूस करता है। Twenty five, record type of tube place, aspirate return and patient tolerance. क्या कह रहा है, अब आपको रिकॉर्ड करना है कि आपने जो ट्यूब प्लेस किया है क्या प्रॉब्लम्स है, क्या नहीं आई हैं, मेरिट डीमेरिट मतलब क्या प्रॉब्लम्स अकर हुई हैं, क्या नहीं हुई हैं, क्या सही से प्लेस हुआ है वो। फिर उसके बाद एस्पिरेट रिटर्न, क्या कोई एस्पिरेट हुआ, कोई जो है मशीन यूज है एस्पिरेट ऑपरेटर, या फिर पेशेंट टॉलरेंस, कितना पेशेंट जो है टॉलरेट कर, कर पाया उस चीज़ को इंसर्ट करते वक्त। ये डॉक्यूमेंट हो गया आपका, ठीक है। अब स्पेशल कंसिडरेशन मतलब क्या क्या कंसिडरेशन होता है स्पेशल वालों के लिए। Insufflation of air into tube followed by auscultation is no longer considerable reliable in determining tube placement because sound transmitted by insufflation may be transmitted from the pleural space into the upper abdomen, thus giving false impression of tube placement. क्या कह रहा है कि चीज़ें वही है, जब हम जब स्पीक करते हैं तो हमारा क्या होता है कि ये कॉर्ड साउंड बॉक्स होता है। साउंड बॉक्स कैसे साउंड प्रोड्यूस होता है, जब ट्रैकिया से एयर आती है फेरिंग्स में तो वहाँ से जो है कि साउंड बॉक्स तो साउंड प्रोड्यूस होता है। तो अगर जो है कि ट्यूब जो है कि रॉन्ग प्लेस जो है प्लेस है तो उसकी वजह से चांसेस क्या है कि एब्डोमिन में ना जाकर वो ट्रैकिया में चला गया है। सेकंड क्या है, change tape of nasogastric tube as required to prevent the skin irrigation and inflammation. अब आपको क्या करना है, टेप को चेंज करना है। क्यों? क्योंकि कंटिन्यू अगर वही टेप जो रहेगा तो वो इरिटेट कर सकता है इस नोज के स्किन को। Third, prolong use of NG tube can cause sinusitis, infection and ulceration on the tissue of sinuses, throat, oesophagus और स्टमक। क्या कह रहा है, अगर ज़्यादा समय तक NG tube use किए हुए हो आप तो वो साइनाइटिस मतलब कुछ प्रॉब्लम्स इंटरनल वाला यूज कॉज कर सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है और अल्सरेशन हो सकता है tissue of sinuses, throat, oesophagus of stomach. ठीक है, ये सारी कॉम्प्लिकेशंस अराइज हो सकती हैं। आज की क्लास में हमने अपने इंसर्शन पढ़ा है। अब हम नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ेंगे, NG tube feeding पढ़ेंगे। अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपको आंसर देंगे। Thank you.